हाँ तो विद्यार्थियों, अब हम कई संक्रियाओं युक्त व्यंजकों का सरलीकरण सीखेंगे। सरलीकरण में कुछ इसका नियम है जो कि आप लोग जानते होंगे, इसको थोड़ा सा याद कर लेंगे। यानी पहले का कर पीछे भाग, तब गुना तब जोड़ घटाओ। जब व्यंजक दिया हुआ रहता है तो उसमें कई चिन्ह होते हैं, जैसे जोड़ घटाओ गुना भाग, एक ही हिसाब में कई तरह के रहते हैं चिन्ह, तो उसको यही इसी के द्वारा हम इसको सोल्व करते हैं। या इसका एक, इसके लिए एक शब्द आता है बोडमस। ऐसे तो बोडमस का कोई शाब्दिक अर्थ नहीं होता है, लेकिन प्रत्येक वर्णमाला का अर्थ होता है। यहाँ है BODMAS, B O D M A S. B से होता है ब्रैकेट, कोष्टक। तो कोष्टक चार प्रकार के होते हैं। पहला है रेखा कोष्टक, उसके बाद बड़ी कोष्टक, मंझली कोष्टक और छोटी कोष्टक। ये हो गया ब्रैकेट, बी से ब्रैकेट। दूसरे में आता है ओ, ओ का मतलब होता है ऑफ, ऑफ का का हो गया। उसके बाद आता है डी, डिवीजन, भाग। उसके बाद आता है एम, एम से होता है मल्टीप्लिकेशन, गुना। उसके बाद है ए, ए का मतलब होता है एडिशन, जोड़। और लास्ट में है यस, सबस्ट्रक्शन, घटाव। तो इसी इसी शर्त के अनुसार हम व्यंजकों का सरलीकरण करते हैं। इसके लिए एक उदाहरण के जरिए हम समझेंगे। एक उदाहरण है सोलह भागा छोटी ब्रैकेट पंद्रह माइनस आठ माइनस तीन ब्रैकेट बंद प्लस चार। इस हिसाब को हम सोल्व यदि करेंगे तो सबसे पहले हम ब्रैकेट का काम करेंगे। तो सोलह सोलह रह गया भागा, और उसके बाद में पंद्रह माइनस आठ माइनस तीन ब्रैकेट के अंदर है, तो माइनस आठ और माइनस तीन दोनों ऋणात्मक है, तो आठ और तीन ग्यारह यानी माइनस ग्यारह, तो पंद्रह और माइनस ग्यारह और प्लस चार हो गया। अब उसके बाद तीसरा स्टेप में सोलह भागा और पंद्रह में ग्यारह घटाएंगे चार आएगा, तो चार हो गया और प्लस चार। अब इसमें भाग है और जोड़ है, तो पहले भाग की क्रिया करेंगे, तो सोलह में चार से भागा दे देंगे, चार चौक सोलह, चार आएगा और प्लस चार बराबर आठ होगा, यही आंसर हो गया। दूसरा उदाहरण हम लेते हैं आठ बड़ी ब्रैकेट छः प्लस दो मंझली ब्रैकेट पाँच माइनस चार छोटी ब्रैकेट पाँच माइनस आठ छोटी ब्रैकेट मंझली ब्रैकेट और बड़ी ब्रैकेट। इसको हमको सोल्व करना है, तो उसी के शर्त के अनुसार सबसे पहले हम छोटी ब्रैकेट का काम करेंगे। जैसे है वैसे अंक को उतारते जाएंगे। जैसे आठ है तो आठ हो गया, बड़ी ब्रैकेट छः प्लस दो मंझली ब्रैकेट पाँच माइनस चार। अब यहाँ छोटी ब्रैकेट के अंदर पाँच माइनस आठ है, यानी पाँच में आठ को घटाना है, तो घटाएंगे तो माइनस तीन आया, तो हो गया आठ बड़ी ब्रैकेट छः प्लस दो मंझली ब्रैकेट पाँच और माइनस चार, और उसके बाद पाँच में से आठ गया था तो माइनस तीन हो गया। तीसरा स्टेप में पुनः हम मंझली ब्रैकेट को ख़त्म करेंगे तो आठ हो गया छः प्लस दो और ये पाँच के पाँच रह गया और माइनस चार गुने माइनस तीन, चार तिया बारह, प्लस में बदल गया बारह। इस तरह से पुनः उसके बाद बराबर हो गया आठ छः प्लस दो और छः प्लस दो आई बारह पाँच सत्रह हो गया, तो दो गुने सत्रह। फिर उसके बाद आगे का स्टेप हो गया आठ और छः और प्लस, इसमें जोड़ है और गुना है तो पहले गुना काम करेंगे तो सत्रह दूनी चौंतीस, छः जोड़ चौंतीस बराबर हो गया आठ और चौंतीस छः चालीस, तो आठ गुने चालीस तो आठ चौका बत्तीस, तीन सौ बीस, यही आंसर हो गया।